Haryana Vishesh series में आज का टॉपिक है, क्या है Chirag yojna. Haal hi mein हरियाणा सरकार के द्वारा ये योजना शुरू की गई है। इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, किसके लिए शुरू की गई है, क्यों शुरू की गई है। दोस्तों, यह वीडियो इस सीरीज़ की छत्तीसवीं वीडियो है। अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर उनका लिंक दे रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हरियाणा सरकार ने नए शिक्षा सत्र में नियम एक सौ चौंतीस ए को ख़त्म कर दिया है और उसके स्थान पर Chirag yojna की शुरुआत की है। नियम एक सौ चौंतीस ए क्या था? नियम एक सौ चौंतीस ए कहता है कि कोई भी गरीब परिवार का छात्र किसी भी निजी स्कूल में निःशुल्क पढ़ सकता है, यानी कि बिना पैसे के पढ़ सकता है, फ्री में पढ़ सकता है। नियम एक सौ चौंतीस ए के तहत गरीब परिवार के बच्चों को निजी स्कूलों में दस प्रतिशत सीटों पर मुफ्त दाखिला दिया जाता था, लेकिन चूंकि अब नियम एक सौ चौंतीस ए को रद्द कर दिया गया है, अब दस प्रतिशत सीटों पर दाखिला नहीं दिया जाएगा, मुफ्त में दाखिला नहीं दिया जाएगा। अब क्या होगा? अब सरकार शिक्षा का अधिकार नियम यानी कि आर टी ई के अंतर्गत आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चों को निजी स्कूलों में पच्चीस प्रतिशत सीटों पर दाखिला दिलाएगी और यही Chirag yojna का उद्देश्य है। यानी कि Chirag yojna के तहत भी पच्चीस प्रतिशत सीटों पर मुफ्त दाखिला दिया जाएगा किन बच्चों को? जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चे हैं उन बच्चों के लिए, ठीक है ना। यानी कि गरीब परिवार के बच्चों के लिए Chirag yojna की शुरुआत की गई है। कुछ और बातें कर लेते हैं इस योजना के बारे में। इस योजना के तहत एक लाख अस्सी हज़ार से कम सालाना आय वाले परिवारों के जो बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, अगर वे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ना चाहते हैं तो उन्हें दूसरी से लेकर बारहवीं कक्षा तक की शिक्षा प्राइवेट स्कूलों में मुफ्त में दिलाई जाएगी। आप इस लिमिट को ज़रूर याद रखें। किन परिवारों के बच्चों को Chirag yojna का फ़ायदा दिया जाएगा? जिन परिवारों की आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये है या फिर इससे कम है। सरकार द्वारा ऐसे बच्चों की फ़ीस निजी स्कूल संचालकों को दे दी जाएगी और योजना के पहले चरण में कक्षा दो से लेकर बारहवीं तक के करीब करीब पच्चीस हज़ार छात्रों को इसमें कवर किया गया है। आप ये भी याद रखें, यह योजना सिर्फ और सिर्फ हरियाणा के छात्र और छात्राओं के लिए बनी है, यानी कि अन्य राज्य के छात्र व छात्राएं इसमें भाग नहीं ले सकते या फिर कह सकते हैं उनको फ़ायदा नहीं मिलेगा इस योजना का, ठीक है ना। अब आइए इससे संबंधित कुछ प्रश्न देख लेते हैं जो एग्जाम में बन सकते हैं। पहला प्रश्न है, हरियाणा सरकार द्वारा हाल ही में शुरू की गई Chirag yojna का संबंध किससे है? ऑप्शंस है शिक्षा से, चिकित्सा से, खेलों से या फिर ग्रामीण विकास से। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, शिक्षा से। शिक्षा के लिए योजना शुरू की गई है। इसके तहत पच्चीस प्रतिशत सीटों पर निजी स्कूलों में पच्चीस प्रतिशत सीटों पर जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चे हैं उनको दाखिला दिया जाएगा। दूसरा प्रश्न है, Chirag yojna के तहत निजी स्कूलों में कितने प्रतिशत सीटों पर आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चों को दाखिला दिया जाएगा? इसके ऑप्शंस हैं दस फीसदी, पंद्रह फीसदी, पच्चीस फीसदी या फिर तीस फीसदी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि पच्चीस फीसदी। पच्चीस फीसदी बच्चों को, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चे हैं, पच्चीस फीसदी बच्चों को निजी स्कूलों में दाखिला दिया जाएगा Chirag yojna के तहत।
अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, Chirag yojna के तहत निजी स्कूलों में केवल उन्हीं परिवारों के बच्चों को प्रवेश दिया जाएगा जिनकी सालाना आय रुपए एक लाख से कम, डेढ़ लाख से कम, एक लाख अस्सी हज़ार से कम या फिर दो लाख से कम। तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी है, यानी कि एक लाख अस्सी हज़ार से कम। यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ी गड़बड़ी हो सकती है, लेकिन आपको याद रखना है कि Chirag yojna का फ़ायदा वही बच्चे उठा सकते हैं जिनके परिवारों की इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये या फिर इससे कम है। तो दोस्तों ये है इस वीडियो का एंड। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी, आपको यहाँ से कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।